जब भी हम दीवारों को कलर करते हैं तो उससे पहले एक इंपॉर्टेंट स्टेप आ जाता है जो कि है putty. अगर आप चाहते हो दीवारों को कलर करने के बाद उनकी फिनिशिंग बहुत ही सुपीरियर दिखाई दे तो उसके लिए putty जरूरी होती है। putty करवाने का फायदा यह होता है कि जब हम दीवारों के ऊपर प्लास्टर करते हैं तो प्लास्टर करते समय उसके ऊपर छोटे मोटे अंडुलेशंस या फिर खुरदरी सतह छूट जाती है। तो इन चीजों को कवर करने के लिए काम में आती है putty. putty की वजह से आपकी जो दीवार है वो बहुत ही स्मूथ बन जाती है, जिसके ऊपर जब आप कलर करते हो तो कलर की फिनिशिंग भी बहुत अच्छी दिखाई देती है। फिर चाहे आप कितना भी महँगा पेंट क्यों ना इस्तेमाल कर लो, पर अच्छी फिनिशिंग के लिए putty जरूरी ही होती है। तो अब सवाल यह आ जाता है कि अगर हम putty करवाते हैं तो हमें कितना खर्च आ सकता है। तो इसी सवाल का जवाब हम इस वीडियो में देखेंगे। हम ये जानेंगे कि अगर आप किसी एक रूम को putty करवाते हैं तो आपको कितना खर्च आएगा, इसकी वजह से बाकी रूम को भी putty करवाने के लिए कितना खर्च आ सकता है, इसका अंदाजा आपको आ सकता है। तो यहाँ पर हम एग्जाम्पल के लिए एक रूम लेंगे जिसका की साइज होगा 10 फीट बाय 10 फीट। अब इस रूम को putty करवाने के लिए कितना खर्च आएगा ये सिर्फ हम तीन स्टेप के अंदर निकालेंगे। पहला स्टेप जिसमें कि हमें स्क्वायर फीट निकालना पड़ेगा, दूसरा स्टेप जिसमें कि हम मटेरियल कॉस्ट निकालेंगे और तीसरा स्टेप जिसमें कि हम labour कॉस्ट निकालेंगे। और वीडियो का जो एंड पार्ट होगा वहां पर हम ऐसी एक ट्रिक देखेंगे जिसकी मदद से चाहे आपकी रूम कितनी बड़ी या फिर छोटी क्यों ना हो, आप एक स्टेप के अंदर डायरेक्टली उसे कितना खर्च आएगा putty करवाने के लिए ये आराम के साथ निकाल सकते हो। तो इसीलिए वीडियो को पूरा जरूर देखें। चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर Subscribe कर लीजिए। तो यहाँ पर पहला स्टेप आ जाता है जिसमें कि हम स्क्वायर फीट निकालेंगे। अगर हमें labour कॉस्ट निकालना है या फिर मटेरियल कॉस्ट निकालना है तो हमें रूम का स्क्वायर फीट जरूर निकालना पड़ेगा जहां पर हम putty करेंगे। अब यहां पर एग्जाम्पल के लिए जो हमने रूम ली है उसका साइज है 10 फीट बाय 10 फीट। ये जो 10 बाय 10 की रूम है इसकी चारों दीवारों के ऊपर तो putty होगी, साथ में सीलिंग के ऊपर भी putty होगी, यानी कि पांच जगह पर putty होगी। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक दीवार का स्क्वायर फीट निकाल लेंगे और उसे पांच से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें पूरे रूम का एरिया मिल जाएगा। तो यहाँ पर हमारे पास लेंथ अवेलेबल है जो कि 10 फीट है। अब यहाँ पर दीवार की जो हाइट है वो हम यहाँ पर 10 फीट कंसिडर करेंगे। तो यहाँ पर 10 मल्टीप्लाई 10 is equal to आता है 100 स्क्वायर फीट। अब ये हो गई एक दीवार की बात। अब ये जो 100 स्क्वायर फीट एरिया आया है बाकी दीवारों को भी उतना ही आएगा और सीलिंग भी 10 बाय 10 की है, इसी वजह से उसका भी एरिया 100 स्क्वायर फीट आएगा। तो इसीलिए 100 मल्टीप्लाई 5 इज इक्वल टू आ जाता है 500 स्क्वायर फीट, यानी कि 500 स्क्वायर फीट आपके 10 बाय 10 के रूम का putty लगाने का एरिया आया है। अब ये जो 10 बाय 10 का रूम है इसमें दो जगह पर putty नहीं लगेगी। पहली चीज आपका डोर और दूसरी आपकी विंडो। तो यहाँ पर हमें 500 स्क्वायर फीट हमारे जो रूम का एरिया आया है उससे डोर और विंडो का डिडक्शन करना पड़ेगा। मान के चलेंगे हमारा जो डोर है उसका साइज है 7 फीट बाय 3 फीट, यानी कि 7 मल्टीप्लाई 3 इज इक्वल टू आता है 21 स्क्वायर फीट। और हमारी जो विंडो है उसका साइज हम अज्यूम करेंगे 5 फीट बाय 5 फीट, यानी कि 5 मल्टीप्लाई 5 इज इक्वल टू आ जाता है 25 स्क्वायर फीट। तो 21 प्लस 25 इज इक्वल टू आ जाता है 46 स्क्वायर फीट। तो ये जो 46 स्क्वायर फीट आया है इसे हम 500 के हमारे रूम से माइनस कर देंगे, जिससे कि हमें एक्चुअल पता चलेगा कि रूम में कितने एरिया में हम putty करने वाले हैं। तो 500 माइनस छियालीस इज इक्वल टू आ जाता है चार सौ चौवन स्क्वायर फीट, यानी कि हमारी जो 10 बाय 10 की रूम है उसके अंदर हम चार सौ चौवन स्क्वायर फीट एरिया में putty करने वाले हैं। अब आगे के स्टेप बहुत ही आसान है। अब यहाँ पर स्टेप नंबर 2 है जिसमें कि हम मटेरियल कॉस्ट निकालेंगे। दो कोट putty करने के लिए आपको जो कवरेज मिलता है वो 12 से लेके 15 स्क्वायर फीट मिलता है एक केजी के लिए। यानी कि एक केजी putty के अंदर आप जो है 12 से लेके 15 स्क्वायर फीट एरिया कवर कर सकते हो। तो यहाँ पर हम ऐसा मान के चलेंगे कि एक किलो में हमें 15 स्क्वायर फीट का कवरेज मिल रहा है। तो हमारे रूम का एरिया कितना आया है? वो आया है चार सौ चौवन स्क्वायर फीट। इसे हमें 15 से डिवाइड करना है। इससे हमें यह पता चलेगा कि हमें कितनी putty लगने वाली है। तो चार सौ चौवन square feet divide by 15 is equal to आ जाता है 30.26 केजी, यानी कि हमें 30.26 केजी putty लगने वाली है इस रूम के लिए। और अगर हम putty के कॉस्ट के बारे में बात करते हैं तो 40 केजी की एक बैग ब्रांडेड क्वालिटी की अगर आप लेते हो तो आपको नौ सौ रुपए तक मिल सकती है। यानी कि अप्रोक्सीमेटली putty का जो कॉस्ट है साढ़े बाईस रुपए किलो से लेके तेईस रुपए किलो तक आप कंसिडर कर सकते हो। तो इस दस बाय दस के रूम में हमें तीस पॉइंट छब्बीस किलो putty लगने वाली है और putty का कॉस्ट जो है वो हम तेईस रुपए कंसिडर करके चलेंगे। यानी कि तीस पॉइंट छब्बीस मल्टीप्लाई तेईस इज इक्वल टू आ जाता है छह सौ पचानवे रुपए। अब ये तो हो गया मटेरियल कॉस्ट। अब बात करते हैं स्टेप नंबर थ्री की, जिसमें कि हम labour कॉस्ट के बारे में जानकारी लेते हैं। वैसे तो जो labour चार्ज होता है दो कोट putty करने के लिए वो होता है छह से लेके आठ रुपए पर स्क्वायर फीट के हिसाब से, पर यहाँ पर हम ऐसा मान के चलेंगे कि सात रुपए पर स्क्वायर फीट के हिसाब से labour रेट हमें लगने वाला है। तो हमारे रूम का एरिया जो है चार सौ चौवन मल्टीप्लाई सात रुपए का हमारा रेट और हमारा आंसर आ जाता है तीन हजार एक सौ अठहत्तर रुपए। ये हो गया हमारा labour चार्ज। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो मटेरियल कॉस्ट से भी ज्यादा आपका labour चार्ज यहाँ पर लग जाता है। तो अब बढ़ते हैं फाइनल स्टेप की तरफ, जिसमें कि हम labour कॉस्ट और मटेरियल कॉस्ट दोनों को जोड़ लेते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो मटेरियल कॉस्ट आया है वो आया है छह सौ पचानवे रुपए प्लस तीन हजार एक सौ अठहत्तर रुपए हमारा labour कॉस्ट आया है। इन दोनों को अगर हम जोड़ लेते हैं तो हमारा आंसर आ जाता है तीन हजार आठ सौ तिहत्तर रुपए। यानी कि अगर आपको दस बाय दस के रूम को putty करवानी है दो कोट तो आपको तीन हजार आठ सौ तिहत्तर रुपए तक खर्च आ सकता है। तो ये तो हो गई दस बाय दस के रूम की बात। पर अगर आपके रूम का साइज कम या फिर ज्यादा है तो आप किस तरह से निकाल सकते हो कि उसे putty करवाने के लिए कितना खर्च आ सकता है। तो इसके लिए ऑलरेडी हमारे पास डेटा अवेलेबल है, उससे हमें सिर्फ ये जानना है कि दो कोट putty करवाने के लिए हमें पर स्क्वायर फीट कितना खर्च आता है। तो उससे आप डायरेक्टली आपके रूम के एरिया को मल्टीप्लाई करते हो तो आपको आपका आंसर डायरेक्टली मिल जाता है। तो यहाँ पर हमें तीन हजार आठ सौ तिहत्तर रुपए खर्च आया है चार सौ चौवन स्क्वायर फीट एरिया को putty करने के लिए। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जितना भी हमें खर्च आया है putty करने के लिए उसे डिवाइड करेंगे जितने स्क्वायर फीट में हमने putty की है उससे, और इससे हमें यह जानकारी मिलेगी कि पर स्क्वायर फीट हमें कितना खर्च आ रहा है दो कोट putty करवाने के लिए। तो तीन हजार आठ सौ तिहत्तर रुपए हमें खर्च आया है डिवाइड बाय putty का एरिया जो कि है चार सौ चौवन इज इक्वल टू आ जाता है आठ पॉइंट चौवन। यानी कि आप ऐसा कह सकते हो कि दो कोट putty करवाने के लिए हमें साढ़े आठ रुपए तक खर्च आ सकता है। यानी कि हम ऐसा मान के चल सकते हैं कि हमें दो कोट putty करवाने के लिए नौ से लेकर दस रुपए पर स्क्वायर फीट तक खर्च आ सकता है। अब ये जो नौ या फिर दस रुपए का रेट है इसे आप अपने रूम से मल्टीप्लाई कीजिए और आपको आपका आंसर मिल जाएगा। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपके कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए। चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर Subscribe कीजिए और ये जो तीनों वीडियो है इनमें से कोई एक वीडियो आपके जरूर काम में आ सकता है।